नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं आई हूँ Nursary Visit के लिए। जैसा कि आप प्लांट्स देख के समझ ही सकते हैं, क्योंकि मौसम बहुत सुहाना हो गया है, सभी जगह मानसून आ चुका है और ऐसे में प्लांट्स की ख़रीदारी तो बनती ही है हमारे जैसे प्लांट लवर के लिए। और नर्सरीज़ में प्लांट्स भी बहुत अच्छे अच्छे आए हुए हैं इन्हीं दिनों। और मैंने आज नर्सरी से क्या-क्या प्लांट ख़रीदे हैं और किस रेट में ख़रीदे हैं, ये सब मैं आपको आज यहाँ दिखाऊंगी। देखिए ये यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे ये सक्यूलेंट्स रखे हुए हैं और ये हमारे एरिया की सबसे बड़ी नर्सरी है दोस्तों। और इसमें जितनी वैरायटी यहाँ पर मिलती हैं, कहीं पर भी इतनी ज़्यादा वैरायटी किसी भी नर्सरी में इतनी वैरायटीज़ नहीं मिलती हैं। सक्यूलेंट्स हो, इंडोर प्लांट्स हो या कैसे भी प्लांट हो, ये देखिए ये इन्होंने खुद ही बनाया है। कितना अच्छा ये बैम्बू से इन्होंने बोनसाई तैयार किया हुआ है और काफ़ी अच्छा लगता है। ये देखिए सारे ये बोनसाई तैयार किए हुए हैं। यहाँ पर ये फ्रूट प्लांट हैं, अमरूद के हैं, अनार के हैं और चीकू के हैं, आम के हैं, सभी हैं यहाँ पर। फाइकस भी हैं और ये गुड़हल रखे हुए हैं। और बहुत ही अच्छी वैरायटी पूना की यहाँ पे पूना की होती है, बेंगलोर की होती है, कोलकाता से जो प्लांट्स आते हैं वो सभी यहाँ पर मिलते हैं बहुत अच्छे से। और ये देखिए आजकल बड़े अच्छे से बोगनवेलिया आए हुए थे नर्सरी में आए हुए हैं और ये तीन टाइप के मिल रहे हैं यहाँ पे। टॉर्च बोगनवेलिया एक नया कोई आया हुआ है। और ये यहाँ पर देखिए प्लांट, ये प्लांटर्स भी मिलते हैं, प्लास्टिक के टब वगैरह, किसी भी प्रकार के आप प्लांटर्स यहाँ से ले सकते हैं। देखिए हैंगिंग बास्केट और डेकोरेटिव भी मिलते हैं काफ़ी ये प्लांटर्स यहाँ पर। ये देखिए खाद वगैरह भी यहाँ पर सभी प्रकार के खाद वगैरह भी यहाँ मिल जाते हैं, कोकोपीट वगैरह, ये हैंगिंग प्लांटर्स, बास्केट वगैरह सभी यहाँ पे मिल जाता है जो भी आप ये। और ये देखिए यहाँ ये है एंजॉय पोथोस और सभी आपको पूरा दिख ही रहा होगा। ये जीजी प्लांट यहाँ सिर्फ ये यहीं पर ही मिलता है और कहीं हमारे एरिया में ये मिलता भी नहीं है, क्योंकि जो बाहर से प्लांट ये लोग ख़रीदते हैं वो बहुत कम लोग ख़रीदते हैं क्योंकि वो महंगे भी आते हैं। और ये देख सकते हैं आप, ये बास्केट भी खुद ही तैयार करते हैं, यहाँ बास्केट भी मिल जाती हैं नॉर्मली। और जीजी प्लांट, स्नेक प्लांट, ये सभी ये अडेनियम्स के काफ़ी अच्छे अच्छे कलर हैं, डेफनबेकिया वगैरह। ये देखिए कितने हेल्दी प्लांट्स हैं, आप देख ही सकते हैं। और अगर किसी को यहाँ पर आना हो और प्लांट्स वगैरह ख़रीदने हो तो वह आप देख सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी नर्सरी है। और ये देखिए ड्रेसिना की भी काफ़ी वैरायटीज़ हैं यहाँ पर, हर प्रकार कम से कम दस वैरायटी यहाँ पर ड्रेसिना की है। और ये पाम है, ये देखिए ये ड्रैगन ड्रेसिना और ये देखिए ऑक्सीकोडियम, ये खुद ही ये लोग बनाते हैं इसको। और ये देखिए पूरा ये इंडोर प्लांट्स हैं ये सारे। ये पेंटागस है और काफ़ी अच्छा लगता है ये इंडोर। ये देखिए पाम पाम की भी यहाँ पर बहुत सारी वैरायटीज़ हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और एक ये नई वैरायटी आई है गोल्डन और ड्रेसिना, ये काफ़ी सुंदर लग रही थी। और ये एग्लोनीमा की भी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, थोड़ी महँगी पड़ती हैं, लेकिन ये देखिए लिली, लिलीज़ भी बहुत अच्छी हैं, अभी फ्लावरिंग भी चल रही है इनमें। और ये एग्लोनीमा अगेन, एग्लोनीमा की ये सारी वैरायटीज़ हैं। और वो बास्केट है, सक्यूलेंट बास्केट सारी। और एग्लोनीमा तो बहुत ही प्यारा लग रहा था दोस्तों। और ये फाइकस हैं, ये तो मेरा फेवरेट प्लांट है ही, मुझे बहुत पसंद है ये फाइकस। और बोनसाई की भी इनके पास काफ़ी तैयार वैरायटी होती हैं जो आप सीधा अपने घर लेकर जा सकते हैं। सक्यूलेंट्स की ये बास्केट्स भी बनाते हैं ये लोग, और ये सीधा आप हैंग कर सकते हैं अपने इंडोर में, जहाँ भी आपको सही लगे। ये देखिए, जैसा कि आप देख ही सकते हैं कि वैरायटीज़ तो पूरी भरमार है इनके पास वैरायटीज़ की, सक्यूलेंट्स की, सभी प्रकार के प्लांट्स की। और ये बड़ा प्यारा सा ये लक्ष्मी कमल यहाँ और विष्णु कमल ये यहाँ पे मिल रहा था। देखिए ये बनी कैक्टस बड़ा ही प्यारा लग रहा था यहाँ पे। और हावर्थिया तो है ही <laughs> सभी का फेवरेट होता है, मुझे भी बहुत पसंद है और काफ़ी सुंदर भी है और काफ़ी। और ये देखिए क्रोटन की भी बहुत अच्छी वैरायटी है यहाँ पर। और ये पेट्रा क्रोटन बोला जाता है और बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट। और देखिए कितनी ज़्यादा मात्रा में इनके पास प्लांट्स हैं, क्योंकि ये होलसेल का भी काम करते हैं या छोटी-छोटी नर्सरीज़ को सप्लाई का भी ये लोग काम करते हैं, तो इसलिए इनके यहाँ पे प्लांट प्लांट वगैरह की काफ़ी भरमार है। और ये देखिए ये गुड़हल के प्लांट हैं, ये गुड़हल जो है ये पुणे वैरायटी है, बेंगलोर वैरायटी का, जो लाल मिट्टी वाला होता है और बहुत अच्छे हैं ये ड्वार्फ में। और ये आ, सारी बेल वगैरह हैं और ये एक्जोरा वगैरह सभी सभी प्रकार के दोस्तों यहाँ पर प्लांट बहुत आसानी से मिल जाते हैं, जो इधर उधर छोटी नर्सरियों में नहीं मिलते हैं वो यहाँ पर मिल जाते हैं। हालांकि थोड़ा रेट वगैरह आपको ज़्यादा देना पड़ सकता है, लेकिन कई ऐसे प्लांट होते हैं, रेयर प्लांट होते हैं जो और कहीं नहीं मिलते। ये देखिए ये अडेनियम है और ये अडेनियम देसी अडेनियम है, इनके कोडक्स वगैरह। और ये एक ही गमले में दो दो प्लांट मिल रहे थे। और ये अंजीर, ये ग्राफ्टेड फ्रू, फ्रूट प्लांट हैं यहाँ पर जितने भी, वो सारे ग्राफ्टेड हैं और सभी में फ्रूट आए हुए हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है ये सब देख के। मैंने भी दो तीन <laughs> ख़रीदे हैं प्लांट यहाँ से और काफ़ी अच्छा मेरे अमरूद वगैरह लगी रहे हैं, जैसा कि आपने देखा होगा।
तो ये नाग चंपा और काफ़ी अच्छी वैरायटी है। और ये देखिए, ये एक बोगनवेलिया है और ये पाँच रंगों में ग्राफ्ट की हुई है। तो काफ़ी सुंदर प्लांट था ये यहाँ पे है। और आप देख ही सकते हैं जैसा, ये देखिए ग्राफ्ट किया हुआ प्लांट है, इसमें पाँच रंग हैं। अभी फ्लावर तो दो या तीन ही आ रखे हैं। और ये देखिए जंगल बनाया हुआ है फाइकस का और ये सब बोनसाई तैयार किए हुए हैं इन्होंने। और ये अडेनियम्स की बहुत अच्छी वैरायटीज़ थी, ये ग्राफ्टेड हैं सारे और काफ़ी सुंदर सुंदर कलर थे इनमें। और ये रोज़ी वैरायटी और सभी प्रकार के जो अडेनियम होते हैं ग्राफ्टेड वो सभी थे यहाँ पर। और देखिए ये ओवरव्यू है पूरी नर्सरी का, काफ़ी बड़ी आपको दिख ही रही होगी ये नर्सरी, काफ़ी बड़ी है। और सभी प्रकार के इनमें पौधे प्लांट्स जो भी हैं इंडोर आउटडोर जैसे फ्लावरिंग प्लांट सभी प्रकार के इनमें वेजिटेबल फ्रूट वगैरह सभी प्रकार के इनमें प्लांट्स मिलते हैं। तो जैसा आप देख ही रहे हैं काफ़ी बड़ी दिख ही रही है ये नर्सरी। और ये देखिए ये आ, मोगरा वगैरह लगाए हुए हैं, गिलोय की ये कटिंग सी इन्होंने लगाई हुई है और काफ़ी सस्ती भी हैं ये, दस दस रुपये मात्र ये कड़ी पत्ता। और दोस्तों अब मैं दिखाती हूँ आपको कि मैं नर्सरी से क्या-क्या ख़रीद कर लाई हूँ और उनके प्राइस भी आपको बताने की पूरी कोशिश करूँगी। तो आप बताइएगा कि कैसे हैं ये सब प्लांट जो मैंने ख़रीदे हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा दोस्तों। अगर आपको मेरी आ, मेरी शॉपिंग कैसी लगी ये भी बताइएगा। ये देखिए सबसे पहले मैंने ये ये देसी अडेनियम लिया था और ये रिपोर्ट भी कर दिया था क्योंकि मौसम थोड़ा सही था, ये कोकोपीट में था तो मैं नहीं चाहती थी कि ये ज़्यादा देर कोकोपीट में रहे क्योंकि ख़राब होने का ख़तरा रहता है ऐसे में। और देखिए कोडेक्स भी कितना अच्छा है इसका और हरा भरा है ये, इसीलिए मुझे पसंद भी आया। और ये दो प्लांट हैं और ये मैंने लिए हैं तीन सौ रुपये के दो और काफ़ी अच्छे ये प्लांट लग रहे थे दोस्तों। और ये देखिए ये सिंघोनियम ली है मैंने, गोल्डन सिंघोनियम, और ये पचास रुपए के लिए क्योंकि कुछ प्लांटर मैंने लिए हैं जो छोटे छोटे, ये देखिए सिंघोनियम की ही वैरायटीज़ हैं। और इसमें मैंने तीन या चार वैरायटी ली हैं और ये सभी मुझे पचास पचास रुपए की ही पड़ी हैं। ये देखिए ये दूसरी वैरायटी है और जो मैंने सेरेमिक प्लांटर्स लिए हैं मैं उनमें ये सभी लगा लगाऊंगी, उन्हीं के लिए मैं ड्वार्फ वैरायटी लेकर आई हूँ। ये मिनिएचर प्लांट्स मुझे वैसे भी बहुत पसंद है दोस्तों। और ये देखिए ये इसकी लीफ का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी डिफरेंट है। और ये स्नेक प्लांट लिया है दोस्तों, ये ढाई सौ रुपये का लिया है और ये काफ़ी बुशी है, ड्वार्फ वैरायटी है।
और काफ़ी अच्छा लग रहा था ये सेंसिवेरिया तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये भी मैंने सेरेमिक प्लांटर के लिए ये जीजी प्लांट है। और ये जीजी जो प्लांट है ये मुझे मिला है डेढ़ सौ रुपये का। और ये मैंने दो लिए हैं ताकि मैं इकट्ठे लगा सकूँ। और ये ये वैरायटी दोस्तों का, काफ़ी कम नर्सरीज़ में मिलती हैं। और काफ़ी देखिए दो प्लांट हैं। और ये एक्जोरा का मैंने प्लांट लिया है, ये मुझे सौ रुपये का पड़ा है। और विद पोट ये पड़ा है, काफ़ी अच्छा बुशी प्लांट है, काफ़ी ऑरेंज कलर में। और उसके बाद ये मैंने ली है इंग्लिश आईवी, ये भी काफ़ी अच्छी थी, सुंदर लगती हैं इसकी लीव्स बहुत हैंगिंग प्लांटर में। और ये फ्यूशिया का प्लांट है, इसमें काफ़ी अच्छे फ्लावर्स आते हैं। ये छोटा ही प्लांट था लेकिन टू हंड्रेड का ये मुझे मिला है, आ, क्योंकि ये रेयर प्लांट है दोस्तों। और उसके बाद ये है लिपस्टिक एग्लोनिमा, ये ढाई सौ रुपये का मुझे पड़ा है। ये काफ़ी दिनों से लेने की मेरी इच्छा थी तो मैं लेना चाह रही थी इस टाइप का प्लांट, इंडोर मुझे पसंद ही है। और ये मैंने एक <laughs> अडेनियम भी ले लिया है, ये ब्लैक कल डार्क ब्लैक कलर का अडेनियम है, काफ़ी सुंदर कलर था इसका। ये दे देख रहे हैं जैसे कि आप। और ये है कृष्ण लक्ष्मी कमल, और ये काफ़ी बुशी प्लांट है। और ये मैंने रिपोर्ट कर दिया है मिट्टी में। और ये देखिए सबसे खूबसूरत प्लांट है ये ये सोन चंपा का प्लांट है। और इसकी फ्लावरिंग जो फ्रेगरेंस है, उसकी खुशबू आप चारों तरफ देख सूंघ सकते हैं, इतनी तेज़ इसकी खुशबू होती है। और इसको आपको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करना चाहिए। और दोस्तों ये मुझे मिला है ढाई सौ रुपये में, क्योंकि ये रेयर प्लांट है। और दोस्तों बस मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.